वोटर आड़ी लिस्ट में हो रही छेरचार पर गुलबरगा एजडीपियाई लीडर्स ने प्रेसमीट कर एक बहुत ही अहम खुलासा किया है हजडीपियाई लीडर्स ने कहा पिछले एक साल से लगातार शिकायत करने के बहुजूद हज़ारों वोटर्स के नाम डिलिट किये जा रहे है हजडीपियाई ने आट महीने पहले ही अडिमिनिस्टेशन और बीज़ेपि गौर्डर्निमेट को वोटर लिस्ट में छेरचार करने के खिलाब वार्न किया था बताया जा रहा है लगबग 19,000 वोटर्स के नाम एक साजिस के तहर डिलिट किये गए है हजडीपियाई लीडर्स ने कहा गौलबर्गाज शहर में अमेले और कॉर्पेटर्स की नाहिली की वज़ा से आज हज़जारों वोटर्स के नाम डिलिट किये गए है बीजेपी से डरा कर वोट हासिल कर पावर इंजॉय करने वाले सियासतदान आज भी इस बात को नजर अंदास कर रहे हैं कि एक साजिस के तहर पर्टिकुलर एक कम्यूनिटी को टार्गेट कर वोटर्स के नाम डिलिट किये जा रहे है SDPI लीडर्स ने मिलत नगर के पोलिंग बूस से सिर्फ एक पार्ट का सर्वे किया तो यहाँ 155 वोटर्स के नाम डिलिट किये गए है गुलबर्गा शेहर में 155 वार्ट मौजूद है और हर वार्ट में 4 से ज्यादा पार्ट मौजूद है अब अब अदाजा लगा सकते हैं कि एक पार्ट से देर सो से ज़्यादा वोटर्स के नाम डिलिट होए हैं तो फिर गुलबर्गा शेहर में कितने वोटर्स के नाम डिलिट किये गए होंगे हजटीपाई लीडर्स ने डोर टो डोर सर्वे कर एक रिपोर्ट बनाई है जिसमें अथेंटिक डाटा वा सामने आया है वोटर्स के नाम डिलिट होने पर स्ट्रॉंग इन्वेस्टिकेशन की डिमाइंड की जा रही है मजीद जानकारी के लिए आप इस वीडियो को आएंट तक जरूर देखें आप लोग जानते होंगे के देखिए बचपन में एक खेल खेला जाता था आ ना टिकली मार के जाना उसी तरीके से ये जितने भी ऐलेकटड रिप्रेजेंटेटव हैं पॉलेटिकल पार्टीज है इनों सिर्फ-और सिर्फ वोट हमसे लेना चाहते हैं वोट बचाने की सियासत ये लोग नहीं करते हैं देखे हमालों सिर्फ गुलबरगा नौर्थ ही नहीं में बर्गा सौथ में भी रहमत नगर और इधर मिलत नगर इस दोनों साइड वे जहां पर हम लोग सर्वे करें सर्वे करने के बाद यहां पर पार्ट सिर्फ सिंगल एक पार्ट एक वाड में तकरिबन चार से पांच पार्ट होते हैं उन पार्ट में क्या है एक हम पार्ट निका पर है जो जैनेवरी में पब्लिश हुई है इसको हमने आउनलाइन निकाल कर इसको आउनलाइन हम चेक किये चेक करने के बाद इसके अंदर टोटल 155 वोटर एडी काट्स डिलीटेड है यह डिलीटेड क्यों है बुलकर जब हम एक आफिसर से जाकर मिले एलेक्शन कमिशन में जो कॉर्पोरेशन में उनसे मिलने के बाद उन्हों बोले बीयलो को जाकर मिलो बीयलो से जाकर मिले तो उन्हों क्या बले नहीं इनको जाकर मिलो उनको जाकर मिले तो फिर इनको जाकर मिलो मतलब सिर्फ फिराने का काम हुआ है उसके बाद हमने जब वहाँ पर लोग जब डिलीट हुआ है बोलकर बोले तो हम बोले double किदर है बताईए आप बोलकर तो double किदर है बताने के लिए वो भी डीलिटेड है देखिये कोई चीज अगर election commission के तरफ से कोई transfer होता कुछ लोग बोले दूसरे political parties के लोग बोल रहे हैं कि ये डिलीटेड नहीं है, ये ट्रांसफर्ड है, ट्रांसफर्ड तो YCX नंबर तो वही रहना ना, आनलाइन तो बताना ना, YCX नंबर वही है बोलकर, टोटली डिलीटेड है, वहाँ पर, फिर हम जाकर परस्नली डोर टू डोर, ये सर्वे करने के बाद, इनके नेम, इनका आधार काड़, आएस पर आधार काड़, एज, नेम, डेटा अब बर्थ, पूरे चीज़ां के फादर नेम मारने के बावजूद भी, इनका टोटली डेटा नहीं मिल रहा है, तो ऐसा सिर्फ एक पार्ट में 155 है, अगर हम चेक करेंगे, हर पार्ट में तकरिबन 100-100-100-100-100, ऐसे डिलिटेट बहुत सारे हैं, अब उनको री अप्लिकेशन डालने के लिए, अलेक्शन कमिशन के तरफ से नोटिफिकेशन भी दायला गया है, और अंगनवाडी टीचर भी घर घर जाकर कलेक्ट कर रहे हैं, डाकुमेंट्स, लेकिन यहाँ पर सवाल यह है, जो लोग कॉर्परिशन एलेक्शन में वोट करें हैं, उनका वोटर एडिकार्ड क्यूं डिलिट हुआ, सबसे बड़ा सवाल यह है, तो इसके अपर जांच होना जरूरी है, इन्विस शक्स को क्यांप्स लगाने की जरूरत नहीं है, अल्डेडी एलेक्शन कमिशन के तरफ से हर वार्ड में बिल लोस को अपाइंट किया गया है, उनकी जिमेदारी है, हर डोर टो डोर जाकर वहाँ पर वोटर एडिकार्ड अप्लेकेशन डालना, और लोग भी उन स्कूल्स म अधर फिर फिर एलेक्शन का दोर आएगा, उसके बाद हम वोट से महरूम हो जाएंगे, तो इसलिए वोट को समझना बहुत जरूरी है, और तमाम लोगों से मेरी यही गुजारिश है, कि अपने वोट के अधिकारों को समझे, जितने भी अठरा साल के जितने भी लोग हैं वो सब लोग जाकर अपना वोटर एडी कार्ड डालें और जो लोग वोटर एडी कार्ड अपना हैं, वो भी अपना वोटर एडी कार्ड चेक करवा ले कर, कहीं वो डिलीट ना हुआ हो, कहीं वो ट्रांसफर तो ना हुआ हो, थैंक यू सो मच, तकरीबन एक साल से वोटर को लेकर करनाटका में बहुत सारे डिलीशन और डिस्कृर्पेंसी रिपोर्ट आया है पुरे करनाटक में सबसे पहले गुलबरगा एसम्बली से हम लोगों ने और यहां के बहुत सारे एक्टिविस्ट ने यहां पर वोटर लिस्ट में छेड़ चाड़ हुई बोलकर एड्मिस्टेशन को मेमरिडम देकर एड्मिस्टेशन को ताकीत किया था लेकिन उस वक्त सभी पॉलिटिकल पार्टीज और खुद एड्मिस्टेशन और खुद करनाटका सरकार इस चीज़ को एक आईवाश के तरह लेकर बहुत ही मामूली बात इसको समझ कर उसको लोगों के वोडर लिस्ट से नाम गए हैं यह एक बहुत बड़ा एलिगेशन है फंडमेंटल राइट्स को वाइलेशन है और इंडियन डेमोकरिसी को किल करने वाली एक साजिश है बोलकर हम गुलबरगा नौर्थ से बहुत पहले ही में में दे चुके थे लेकिन एज उज सब्सक्राइब करनाटक में और बोला जा रहा है कि 27 लाग वोटर्स का नाम डिलीट हुआ है पुरे करनाटक में दोसो चोबीस एसम्बली में लेकिन सब लोग एक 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 अप्रॉक्सिमेटली फिकर दे रहे हैं किसी के पास भी डाटा नहीं है कोई पुलिटिकल पार्टी जा कोई भी एक्टिविस्ट इसके ओपर होवर्क नहीं किये है खाली बोल रहे हैं कि गुलबरगा नौर्थ से उन्नीस अजार हुआ है बैंगलोर से सात सातलाघ हुआ है पुर्य डिस्ट्रिक्ट से गुलबरगा डिस्ट्रिक्ट से सट्ब से पास डाटा नहीं है जिकर जंग के लेक्सिन कमेंशन को जब के स्कूल का जो बूट आता है पार्ट नमर 14 इसका हम लोगों ने होंवर किया है जैन्वरी 2022 में इसका अपडेटेड लिस्ट आंलाइन हम लेकर टोटल 1664 वोटरस थे इसमें हम लोगों ने इसका लिस्ट को डाउलड करकर हम इसके पूरे वोटरस को लोगों ने डिटेल में फा पार्ट नमर 14 में मालूम पड़ा है कि टोटल 155 वोट्स डिलीट हुए है पार्ट नमर 14 पार्ट नमर 14 मिलत नगर बूत का नाम आता है आपका पीर बंगली हायर प्राइमरी स्कूल तो इस तरह से होंवर्क हम लोगों ने किया है और कल हम गुलवर का डिस्रिक अडिस्रिक इसको मेंबर नम भी दे रहे हैं कि यह स्पेसिफिक डाटा है इनों बोले उन्हें बोले बोलकर यह डाटा नहीं है हम खुद हम लोगों ने उसको हमवर किया है और घरों को जाकर बीचेक कि आए कि दुसी जगा इनका वोटर ट्रांसवर हुआ क्या होगर पूरे आलमस्ट आए तक्रीमान बारा घरों को हम लोगों ने खुद जाकर उनके और कई पी वोटर ट्रांसवर वाकर वह भी चक करें तो वह भी ट्रांसवर नहीं हुआ है इनके पूरे आलमस्ट वाट्स पार्टनमर फोटीन से डिलीट हुआ है हम इनके घर को जाके भी चक किये हैं ति इ उसी लिस्ट में अभी भी वो लोग वहाँ पर एड्रस वहीं पर वहीं पर लोग हैं तो इसका मतलब सीधा सीधा यह है कि गुलबरगा कॉर्परेशन या गुलबरगा एलेक्शन कमिशन का जो डिविजन है इस चीज को संगयन लेना है सीरेस लेना है अब हम यहां की वहां लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम जब देखते हैं बैंगलूर के 28 एसमबली में जब सात लाग वोटरस डिट हुए तो वहां पर एक पॉलिटिकल माहौल गर्माने के वज़े से वहां पर बैंगलूर के चार ओफिसस को एरेस्ट किये हैं वहां पर इनिस्टिकेशन चालु हुआ है लेकिन गुलवर का नौर्थ में हम लोग बार-बार कर रहे हैं कि 19,000 वोटर लिस्ट डिलीट हुए है और हम लिस्ट भी दे रहे हैं लेकिन अब तक यहां पर कोई इन्विस्टिकेशन नहीं हुई कोई अफवायर दाखिल ने हुआ कोई कुछ काम ने हो रहा है क् नौर्मल तरीखे से जो डिलीशन होता है एडिशन होता है वह बोल रहे हैं लेकिन अब हम उनको पर्टिकुलर्ली यह पार्ट नमबर 14 और 155 का लिस्ट दे रहे हैं इसमें कौन इसको छेड़ चाड़ करे हैं उनके अपर एफवायर होना है और इन्वेस्टिकेशन करना है कौन भी इसमें सामिल है या कोई पॉलिटिकल पार्टी सामिल है या कोई एडिमिस्टेशन से सामिल है उनके अपर यह फायर करना है उनको इमिडिटल एरस्ट करना है अफसोस की बात यह है रिसेंटली कॉर्पेशन एलेक्शन हो गया है टोटल 54 55 वार्ट का कॉर्पेशन भी एलेक्ट हुए है ये जो वाड के जो कॉर्पेटर्स हैं ये लोग जिम्मेदार हैं वोट लेकर एलेक्शन में जीते हैं इनकी जिम्मेदार ये थी कि वोट बचाने की भी जिम्मेदार इनकी है जब ये वोट लेकर अवाम का वोट लेकर ये लोग जब जीते हैं तो सबसे पहला ये लोगों की जिम्मेदारी होती है कॉर्परेटर्स की जो रिसेंटली एलेक्ट हुए है कि वोट की वोट भी बचाना भी आपका काम है और उसके बाद MLA की भी जीम्मेदारी होती है खाली MLA सिर्फ पांच साल में एक वर्दावा एलेक्शन की टेम पर काम नहीं करना है हर साल जब वोटर लिस्ट अपडेट होती है एडिशन और डिलिशन का काम होता है हर जैनवरी में हर साल की जैनवरी में वोटर लिस्ट अपडेट होता है तो इसके ओपर हमारी MLA क्या काम कर रहे है यहां के Member of Parliament क्या काम कर रहे है में अपोजिशन के जो लीडर से एलेक्टेड जो कार्पेटर से यह जो वोटर को सेव करने के लिए का काम कर रहे है तो हम जब जमीनी सत्य में देखते हैं पूरा इसका जीरो इसके बारे में अक्टिविटीज है कुछ लोग एक्टिविस्ट कुछ POLITICS क्यालम क्याyor करकर कि क्याने एसकी काम कर रहे हैं लेकिन इसे काम होने वाला नहीं है ु MON거야 knit & esca 600 रिशन्डी यह कॉर्पष्फछ और कॉंपरे इस जीते हैं इन्की भी जीमेदारी है कि हर पार्ट में प्रिंट आउट लेकर हर घर को जाए जिस तरह आप हर घर को जाकर वोट मांगे है वोट की भीक मांगे है तो आपकी जिम्मेदारी है उस वोट को सेव भी करना उसको बचा के रखना है जिस तरह से आप वोट मांगे हैं उसको वोट बचानी की भी जिम्यदारी आपके है हर घर को जाकर किसका किसका वोट लिस्ट में से डिलीट हुआ है उनको वापस लाने का आपकी जिम्यदारी है लेकिन अफसोस की बात यह है गुलबर का नौर्थ खासकर यहां से ना यम्मेले सीरिस हैं इस चीज़ को लेकर ना जो रिसेंटली एलक्टेड वाड्स को इसके बारे में सीरिसनस है उन्हों तो जीत गए अब 5-6 साल तक उनको को कोई फिकर नहीं है लेकिन फिकर किसको होने चाहिए तो मेरा मैन लेंश से डिमांड है और जो कॉर्परेटर जो जीते हैं आपसे झाच करता हूं लोग हम लों करते हैं कि जिस तरह से आप लोगों ऐसे जीता है उस तरह से के साथ चार तरह से बैंगलोर में यह fire होकर चार officers को अरेस्ट किये हैं उसी तरह से क्यालन में घुलबर का में वोटर लिस्ट के साथ जो भी छेट-चाड के हैं जो भी officers इसके साथ चेड़चाड करें उनको अरेस्ट होना इसके उपर investigation होना है Social Democratic Party of India का demand